नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। study for civil services के ऐप से कोई भी टेस्ट सीरीज, कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ अगर आप परचेस करते हैं और उसमें कूपन कोड लगा देते हैं पेमेंट करने से पहले अप्लाई कूपन की जगह पे ज्ञान सर, स्मॉल लेटर में है सब बिना किसी स्पेस के, ये कूपन कोड लगा के 50% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। 31 मई तक है ये सिर्फ और सिर्फ ऐप वाले कोर्सेज में एप्लीकेबल है ये, ठीक है। तो study for civil services में कई सारी टेस्ट सीरीज है, यूके पीएससी है, बीपीएससी है, यूपीपीसीएस है, ro aro है, बीईओ वाली है, है ना। टेस्ट पीडीएफ में कई सारी पीडीएफ होती हैं और कोर्सेज में भी कई सारे कोर्सेज, स्टडी मटेरियल और वीडियो कोर्सेज भी हैं। यूपी पीसीएस एग्रीकल्चर सर्विसेज वाला भी कोर्स है, कई सारे और कोर्स आने वाले हैं इसमें।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में। ये है हमारी लिस्टिंग की क्लास जो कि इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी की जो लिस्टिंग होती है, जो एससीएस में पीडीएफ दी जाती है, उसकी ये क्लास है। और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा ये है भारत के हॉट स्प्रिंग्स। हॉट स्प्रिंग यानी जो तप्त स्थल होते हैं जहाँ पर गर्म पानी के चश्मे पाए जाते हैं। चश्मा कह लो, एक सोत कह लो या झरना कह लो, ऐसा जो गर्म पानी का है, एक ऐसा ऐसा कुंड जो गर्म पानी का है, उसको हम बोलते हैं साथियों, उसको कहा जाता है यहाँ पर हॉट स्प्रिंग। ध्यान रखना, खासकर पीसीएस हो गया या यूपीपीएससी का कोई भी एग्जाम हो, चाहे पीसीएस हो या बीओ हो या ro aro हो, अक्सर करके इसमें हॉट स्प्रिंग से सवाल आता है। मैंने बहुत बार देखा है पीसीएस में कई बार। तो जल्दी से इस छोटे से टॉपिक को हम कवर कर लेते हैं जिससे पेपर में आपका एक नंबर पक्का हो सके, अगर ये आ जाए तो ठीक है। तो देखिए पेपर में किस तरीके सवाल पूछता है, आपको हॉट स्प्रिंग दे देगा और ये पूछेगा कि बताइए कहाँ पर है, ठीक है ना। इस इस तरीके के पैटर्न से सवाल यहाँ पर पूछता है जो आपको याद रखना है। तो चलिए जल्दी से इसको देखते हैं। पहला है यहाँ पर लद्दाख। लद्दाख में अगर हम देखें कौन कौन से हॉट स्प्रिंग है यानी गर्म पानी के स्रोत हैं, तो पहला है पनामिका, दूसरा है नुब्रा घाटी और तीसरा है चुमाथांग। ध्यान रखना साथियों, लद्दाख के हैं पनामिका, नुब्रा घाटी और चुमाथांग, यहाँ पे गर्म पानी के स्रोत पाए जाते हैं। सेकंड है हिमाचल। हिमाचल में देखिए खीरगंगा खीरगंगा है, कसोल है, पार्वती घाटी है। पार्वती घाटी के तट पर मणिकर्ण साहिब तीर्थ है, ये भी है, वशिष्ठ है, तत्ता पानी है, अखाड़ा बाजार है और मणिकर्ण है। ये सारे के सारे हिमाचल प्रदेश में हॉट स्प्रिंग है, गर्म पानी के कुंड है। ध्यान रखना, पेपर में पूछता है ये। उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो गौरी कुंड हो गया, ऋषि कुंड हो गया, सूर्य कुंड हो गया, तपोवन हो गया और सहस्त्रधारा, ठीक है ना। सहस्त्रधारा में आपने सुना होगा लोग जो है स्नान करने जाते हैं और यहाँ पर गंधक का पानी होता है जो कि उनके बॉडी में जो स्किन संबंधी समस्याएं होती हैं, खाज खुजली वगैरह, वो दूर हो जाती हैं। सिक्किम की अगर हम बात करें तो सिक्किम में है युमथांग, रेशी, रालंग, फुरचाचू और तारमचू, ये सारे के सारे सिक्किम के हॉट स्प्रिंग्स हैं। जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर में आपको मिलेगा तत्ता पानी, यानी तत्ता पानी जम्मू कश्मीर में भी है और इसके अतिरिक्त हिमाचल प्रदेश में भी है, ध्यान रखना। गुजरात में भी कुछ हॉट स्प्रिंग गर्म पानी के स्रोत पाए जाते हैं जो कि हैं लालपुर, धोलेरा, लसुंदरा और लुवा, ध्यान रखना ये गुजरात के हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों, कुछ हॉट स्प्रिंग आपको और भी देखने को मिलते हैं। जैसे ओडिशा की अगर हम बात करें तो ओडिशा में आपको मिलेगा तत्ता पानी। अब देखो तत्ता पानी तीन हो गए, हो गए नहीं हो गए, एक ओडिशा में हो गया, एक जम्मू कश्मीर में हो गया, एक हिमाचल में हो गया। दूसरा है अत्रि और तीसरा है देवरा झारी, ध्यान रखना देवरा झारी। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र में आपको मिलती है अरावली, अरावली गर्म पानी के झरने आपको मिलेंगे महाराष्ट्र में। इसके अलावा अकोली, इसके अलावा उन्हावरे और इसके अलावा बोईसर, कोकानी और ब्रजेश्वरी, ये सारे के सारे गर्म पानी के स्रोत हैं महाराष्ट्र के। एमपी की बात करें साथियों तो एमपी में आपको मिलेगा धुना पानी, चावल पानी और बबेह, याद रखना, ठीक। मेघालय की अगर बात की जाए तो मेघालय में आपको मिलेगा जकरेम और हरियाणा में आपको मिलेगा सोहना। ये कुछ प्रमुख पानी के, गर्म पानी के स्रोत हैं जो आपको याद रखने चाहिए, पेपर में पूछ लेता है। एक छोटा सा टॉपिक और भी इसी के साथ डिस्कस कर लेते हैं, जो कि है भारत में वर्षा के आधार पर वनों का वर्गीकरण। कि वर्षा के आधार पर मतलब जितनी वर्षा होती है उसके आधार पर जो वन पाए जाते हैं उनके बारे में जरा बात कर लेते हैं। देखो, जिन क्षेत्रों में साथियों 200 सेंटीमीटर से अधिक बरसात होती है सालाना, ठीक है, देखिए हमेशा ध्यान रखना कि भारत में जो बारिश मापी जाती है वो सेंटीमीटर में मापी जाती है कि आपके यहाँ कितना सेंटीमीटर पानी बरस रहा है साल भर में। तो ऐसे सभी इलाके जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा पानी बरसता है वहाँ पर आपके पाए जाएंगे सदाबहार वन। सदाबहार वन का मतलब वो ऐसे वन जो हमेशा हरे भरे रहेंगे, जहाँ पर कभी भी पतझड़ नहीं आएगा। ऐसे इलाके जहाँ पर 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच में बारिश हो सकती है, 150 हो सकती है, 120 हो सकती है, 180 हो सकती है, वहाँ पर वन मिलेंगे आपको मानसून, ध्यान रखना। जहाँ पर 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच में बारिश होती है, जैसे मैं पश्चिमी यूपी के जिस स्थान पर हूँ कासगंज में, यहाँ पर पानी करीब करीब 75 सेंटीमीटर बरसता है एक साल में, ठीक है। तो यहाँ पर आपके जो वन मिलेंगे वो होंगे सूखे जंगल या जो वनस्पति का प्रकार है। और अगर 50 सेंटीमीटर से भी कम पानी बरस रहा है, 50 से भी कम पानी बरस रहा है, तो फिर हम उसको कहेंगे कि ये है रेगिस्तानी जंगल, ध्यान रखना। तो ये वर्गीकरण है वर्षा के आधार पर, पेपर में पूछ लेता है, खासकर सदाबहार और मानसून विशेषकर, क्योंकि भारत की जलवायु मानसूनी प्रकार की है, इस वजह से यहाँ से पेपर में सवाल आ जाता है। भारत में 18 रेलवे जोन है, तो आज हम देखेंगे भारत के रेलवे जोन, उनकी स्थापना और उनका मुख्यालय कहाँ पर है। अक्सर करके रेलवे जोन का मुख्यालय अक्सर करके पूछ लेता है, स्थापना तो खैर नहीं पूछता है, क्योंकि स्थापना उतना रेलवे में खुद नहीं पूछता है, तो बाकी पीसीएस वगैरह में तो खैर क्या ही पूछेगा। तो आपको बस इसमें ध्यान रखना है कि कौन सा रेलवे जोन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, केवल इतना, बाकी आपको इसमें कुछ भी याद रखने की आवश्यकता नहीं है।
तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। पहला रेलवे जोन है हमारे पास दक्षिण। दक्षिण रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर मिलेगा आपको? चेन्नई में मिलेगा, ध्यान रखना। फिर है मध्य रेलवे। मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ मिलेगा आपको? ये ये मिलेगा मुंबई में। पश्चिम रेलवे का मुख्यालय भी आपको मिलेगा मुंबई में, यानी मुंबई में दो हो गए, एक हो गया मध्य रेलवे का, एक हो गया पश्चिम रेलवे का, ठीक है, ध्यान रखना। उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? ये है नई दिल्ली में। उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? यह है गोरखपुर में। हमारा वाला जो रेलवे जोन है कासगंज जिसमें आता है वो गोरखपुर के अंतर्गत ही आता है, ठीक है ना। फिर है दक्षिण पूर्वी रेलवे। दक्षिण पूर्वी रेलवे आता है साथियों कोलकाता में। पूर्वी रेलवे का मुख्यालय अभी कोलकाता में मिलेगा, तो कोलकाता में भी दो होगा, याद रखिएगा। आगे देखो, आगे है उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे, इसका हेडक्वार्टर मिलेगा मालीगांव गुवाहाटी में। दक्षिण मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको सिकंदराबाद में, ठीक है ना। पूर्व मध्य का हेडक्वार्टर मिलेगा हाजीपुर में। अब देखो बहुत बार इसको ऐसे भी पेपर में दे देता है कि पूर्व मध्य की जगह यहाँ पे लिख देगा सी और मध्य को लिख देगा यहाँ पे, सॉरी उत्तर को लिख देगा एन, और एक सेकंड पूर्व मध्य लिखना है ना, तो इसको इस तरीके से लिख देगा ईस्ट सेंटर, EC, ECR। ECR का मतलब हो गया ईस्ट सेंटर रेलवे, है ना। हमें लिखना है पूर्व उत्तर रेलवे, तो हो गया N E R, north east railway. हमें लिखना है उत्तर रेलवे, तो हम लिख देंगे एन आर। हमें लिखना है पूर्व रेलवे, तो ई आर। हमें लिखना है पूर्व तटीय रेलवे, तो east coast railway, E C O R. इस तरीके से बहुत बार शॉर्ट फॉर्म में भी इनका चलता है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे <clears throat> दक्षिण मध्य रेलवे का हो गया साथियों सिकंदराबाद में, पूर्व मध्य रेलवे का हो गया हाजीपुर में, उत्तर पश्चिम रेलवे का हेडक्वार्टर है जयपुर में, पूर्व तटीय रेलवे का हेडक्वार्टर है भुवनेश्वर में, उत्तर मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर है इलाहाबाद में, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर है बिलासपुर में, दक्षिण पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय है हुबली में, और पश्चिम मध्य का हेडक्वार्टर है साथियों जबलपुर में। मेट्रो रेलवे कोलकाता, ध्यान रखना इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है, और जो लेटेस्ट बना है ये है दक्षिण तट रेलवे, इसका मुख्यालय है विशाखापट्टनम में। ध्यान रखना मेट्रो केवल कोलकाता मेट्रो ही ऐसे है जो रेलवे के अधीन आती है, बाकी मेट्रो तो देखिए दिल्ली में भी चलती है, यूपी में भी चलती है, वो आपकी अलग से कॉरपोरेशन है, वो उनकी सरकारों के अधीन आते हैं, है ना। जैसे डीएमआरसी अपना अलग कॉरपोरेशन है, एलएमआरसी जो है यानी Lucknow metro metro railway corporation वो अपना अलग है, कानपुर का अलग चलेगा। तो इस तरीके से ये जो है अलग अलग स्थानों पर अलग अलग जो है इनके संस्थान कार्य कर रहे हैं। लेकिन कोलकाता मेट्रो आता है इंडियन रेलवे के अधीन, बाकी सारे इंडियन रेलवेज के अधीन नहीं आते हैं। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है साथियों। चलिए आगे देखते हैं।
आगे यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं साथियों कृषि संबंधी महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के बारे में, जो कि एग्जाम में आपसे पूछ लेता है। जैसे देखो, सबसे पहला है यहाँ पर एफ ए ओ, ये है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, खाद्य एवं कृषि संगठन। इसका हेडक्वार्टर इतनी बार पेपर में पूछा गया है कि मैं आपको बता नहीं सकता, करोड़ों बार पेपर में आ चुका है। ध्यान रखना, एफ ए ओ का मुख्यालय है इटली की राजधानी रोम में। फिर है विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है साथियों जिनेवा में। फिर है खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी यूएसए में। फिर है अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है साथियों? मनीला में, ध्यान रखना। फिर है अंतर्राष्ट्रीय <clears throat> उष्णकटिबंधीय कृषि संस्थान, इसका हेडक्वार्टर है अबादान में, जो कि नाइजीरिया में पड़ता है। और लास्ट इसमें देख लो अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र, ये आपको कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा लीमा में, जो कि राजधानी है पेरू की। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है पेपर में, इनको भी आप एक बार देख लीजिए, पेपर में ये आपको हेल्प करेंगे। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।